Photo Diode में हम लोगों ने कई सारी बातें देखी कि अगर Photo Diode पर लाइट पड़ेगी तो वो लाइट को कैसे सेंस करेगा। लाइट की इंटेंसिटी ज़्यादा पड़ने से करंट ज़्यादा बनेगी और लाइट की इंटेंसिटी कम होने से करंट कम बनेगी, ठीक है। और रिवर्स बायस में यूज़ करते हैं। बहुत सारी चीज़ें Photo Diode के बारे में हमने स्टडी की। आज हम लोग Photo Diode के एप्लीकेशंस पढ़ेंगे। Applications of Photo Diode means कि Photo Diode का एप्लीकेशन क्या है, उसको हम कहाँ यूज़ करते हैं, किस काम में हमारे आता है, इसके बारे में थोड़ा सा स्टडी करना है। और ये बहुत इंटरेस्टिंग है, इसलिए चलते हैं, पढ़ाई करते हैं फिर। तो हमने हेडिंग बना के रखी है applications of Photo Diode. Applications of Photo Diode में सबसे पहले और जो सबसे मज़ेदार एप्लीकेशन इसका है, वैसे तो Photo Diode इतना इतना इम्पोर्टेंट हो गया अब हमारे लिए, हम सब के लिए, आ, कि Photo Diode के बगैर आप सोच भी नहीं सकते हैं कि कैसे लाइफ पॉसिबल होगी। काफ़ी हद तक उसका इतना ज़रूरत है अब तो हमको कि बहुत प्रॉब्लम्स होगी अगर ये नहीं होता तो। खैर, सबसे पहले जो हम लोग एप्लीकेशन देखेंगे वो होगा बर्गलर अलार्म का। बर्गलर अलार्म, ये बर्गलर अलार्म क्या होता है? बर्गलर अलार्म को आप हिंदी में बोलते हैं चोर सूचक घंटी। ये एक ऐसा अलार्म होगा जो चोर के आने से बजने लगेगा, चोर के आने से या कोई भी आएगा। अब देखना ये मेनली इसका यूज़ चोरों के लिए ही किया जाता है। तो देखते हैं कैसे ये वर्क करेगा। इसके लिए हम इसे हमेशा वहाँ लगाते हैं जहाँ पर हमें ज़्यादा डर होता है कि यहाँ पर चोर आ सकते हैं। तो जैसे कहीं का मेन गेट है आपका, उस मेन गेट में एक साइड में एक ये दीवार है और मेन गेट के दूसरी साइड एक ये दूसरी दीवार है। मेन गेट के एक तरफ ये दीवार और मेन गेट के दूसरी तरफ ये दीवार, दोनों दीवारों के बीच में ही मेन गेट आएगा आपका। तो एक दीवार इस साइड में, एक दीवार इस तरफ। अब इसमें हम क्या करते हैं, इसकी एक वॉल पे, एक वॉल पे यहाँ पे हम एक लाइट एमिटिंग डायोड लगा देते हैं। Light emitting diode means LED कोई लगा दिया जाता है, एलईडी लाइट एमिटिंग डायोड, और इससे लाइट निकला करेगी। और वो लाइट हमको बहुत ज़्यादा लाइट चाहिए ऐसा ज़रूरी नहीं है, हमको बहुत कम लाइट से हमारा काम बन जाएगा। और ये लाइट इंफ्रारेड लाइट से हमारा काम बन जाएगा। Infrared light, infrared light means अवरक्त प्रकाश। और ये अवरक्त प्रकाश ऐसा प्रकाश होगा जो हमें हमारी आंखों से दिखेगा भी नहीं, तो हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आप आते जाते हैं उस गेट से निकलते हैं तो ये लाइट आपको डिस्टर्ब नहीं करेगी, ये आपको परेशान नहीं करेगी कि अगर आप गेट से निकल रहे हैं तो बार-बार ये लाइट आपकी आंखों पे लगेगी, ऐसा कुछ नहीं होगा, क्योंकि ये लाइट आपको दिखती भी नहीं है। उससे जो इंफ्रारेड आपको जो लाइट दिखती है वो विजिबल रेंज की होती है, दृश्य रेंज की होती है। अगर विजिबल रेंज से नीचे फ्रीक्वेंसी की लाइट है वो भी आपको आपकी आंखों से नहीं दिखेगी। अगर विजिबल रेंज से ऊपर रेंज की लाइट है तो वो भी आपको आपकी आंखों से नहीं दिखेगी। तो यहाँ पर जो हम एलईडी लगाते हैं ये एक इंफ्रारेड लाइट का सोर्स होता है और इससे इंफ्रारेड लाइट निकला करेगी, अवरक्त प्रकाश यहाँ से निकलेगा और इससे किसी को भी कोई डिस्टर्ब नहीं है और इसको कोई जान भी नहीं पाएगा। देखो, जब किसी को दिखेगा नहीं तो कोई समझ भी नहीं पाएगा कि यहाँ कुछ लगा है। तो ये हिडन एलईडी हम लगा देते हैं, छुपी हुई एलईडी। कोई जब वहां से कोई आएगा तो उसको पता भी नहीं चलेगा कि यहाँ कुछ चल रहा है, उसको मालूम भी नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि अगर चोर को ये मालूम हो जाएगा कि यहाँ ऐसा कुछ लगा हुआ है तो वो संभल के आएगा फिर, है कि नहीं? वो दूसरी अरेंजमेंट से आएगा, पीछे वॉल से आएगा, फिर बाउंड्री से, इस तरह से। तो ये छुपा हुआ रहता है, किसी को दिखेगा नहीं है और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आपको वहां से निकलना पड़ता है तो। इसके सामने दूसरी तरफ, यहां पर इसके सामने दूसरी तरफ हम अपना एक Photo Diode लगा देते हैं। ये Photo Diode हमने लगाया, देखो। तो ये जो चीज आप देख रहे हैं यहां पर हमको लगाना रहेगा एक Photo Diode. Photo Diode के जो दो टर्मिनल रहेंगे, जो भी आपका Photo Diode है उसके दो टर्मिनल रहेंगे, उन दो टर्मिनल से हम एक सर्किट बनाएंगे। यहाँ पे कैसा सर्किट बनाएंगे तो आप ध्यान से देखिएगा। Photo Diode में दो टर्मिनल निकले, एक इधर ले आए, एक इधर ले आएंगे, इससे हम एक सर्किट कंप्लीट कर लेंगे।
ये हमने एक सर्किट बना दिया। इस सर्किट में यहाँ पर हम एक रिले लगाते हैं। रिले, रिले क्या होता है, ये इसकी भी आपको बहुत ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर हम एक रिले बनाते हैं, और रिले कैसे बनाते हैं थोड़ा ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर ऐसा ये लगाते हैं इसको, और इस पे अंदर से ये एक रॉड आती है आयरन की, यहाँ पर इस तरह से, और ये आयरन की जो रॉड होती है इसको हम बोलते हैं प्लंजर, ये ऐसा। और इसके निचले साइड में यहाँ पर कॉपर की एक लेयर लगी रहती है, कॉपर की, ठीक है। और ये पूरा जो ये सिस्टम बनाते हैं, इस सिस्टम को हम रिले सिस्टम बोलते हैं। ये रॉड ऐसा एक छल्ला बना रहेगा, उस छल्ले के अंदर से ये रॉड ऐसा जाएगी, और इसके निचले हिस्से पर हम एक आयरन का प्लंजर, ये इसको पूरा प्लंजर बोला जाता है क्योंकि ये प्लंज करेगा। प्लंज करेगा मतलब उठेगा, गिरेगा, उठेगा, गिरेगा, ये इसका काम होगा। इसके निचले साइड पर जो हम बेस बनाते हैं उस बेस में निचली सतह पर कॉपर की लेयर लगा देते हैं, तांबे की एक लेयर लगा दी जाती है। और इस पूरी अरेंजमेंट को, इस पूरी अरेंजमेंट को हम बोलते हैं रिले। और ये जो लगा होता है, ये जो उठता गिरता है ऊपर नीचे, इसको हम बोलेंगे प्लंजर। और ये प्लंजर आयरन का बना रहेगा। नीचे साइड जैसे कि मैंने बताया कि इसमें निचले हिस्से पर कॉपर की लेयर बनी रहेगी, लगी रहेगी, क्योंकि कॉपर इलेक्ट्रिसिटी का अच्छा कंडक्टर होता है ना, कॉपर वायर आप लोग यूज करते हैं। तो यहाँ पर ये जो लगा रहता है कॉपर की लेयर होती है, ये कॉपर की एक लेयर होगी, ठीक है। अब इसके नीचे साइड भी हम एक सर्किट बनाते हैं। नीचे साइड एक सर्किट कैसे बनाते हैं, ये ऐसा और यहाँ पर इस तरह से, यहाँ पर भी हम एक सर्किट बनाते हैं और इस सर्किट में हम हैवी एसी करंट फ्लो करवाते हैं, एसी करंट। यहाँ पर इसको डीसी से लगाया हमने, Photo Diode है, रिवर्स बायस कनेक्शन देंगे, ठीक है। और ये एसी, हैवी एसी यहाँ पर लगाते हैं, ये ऐसे यहाँ पर आके कहीं पर भी आप एक अलार्म यहाँ पर हम लगा देंगे, ऐसा एक स्पीकर लगा देंगे, एक अलार्म लगा देंगे, मार्केट में मिलते हैं, तो ये आप एक अलार्म लगा देंगे। अब इसके सर्किट का एक टर्मिनल यहाँ पर है, एक टर्मिनल यहाँ पर है। देखिए अलार्म का ये एसी प्रोवाइड इस पे कर रहे हैं। यहाँ पर एक टर्मिनल यहाँ, एक टर्मिनल यहाँ, ये दोनों टर्मिनल अगर जुड़ जाएंगे, अगर ये दोनों टर्मिनल्स आपस में कनेक्ट हो गए तो ये सर्किट पूरा हो जाएगा, और अगर ये सर्किट पूरा हो जाएगा तो अलार्म बोलना शुरू कर देगा, अलार्म बजता बजने लगेगा, जैसा उसको साउंड दिया गया होगा, जिस तरीके से उसको बनाया गया होगा। ठीक है, अच्छा, लेकिन क्या अभी बजेगा? अभी तो नहीं बजेगा। क्यों? क्योंकि अभी ये वायर यहाँ और ये वायर यहाँ दोनों एक दूसरे से कनेक्ट नहीं है, तो अभी नहीं बजेगा ये। लेकिन इतना अरेंजमेंट करके रखते हैं। और ये आपका मेन गेट है, ठीक है। अब मेन गेट से जैसे ही कोई आदमी आएगा, आप थोड़ा ध्यान से देखिए, इसके फंक्शन को समझिए। यहां एलईडी लगी हुई है, एलईडी से किस प्रकार की लाइट आ रही है? इंफ्रारेड लाइट, अवरक्त प्रकाश। ये लाइट जब Photo Diode पर पड़ती है, आप याद करें, लाइट Photo Diode पर पड़ती है तो करंट बनती है, और अगर अंधेरा हो जाएगा, Photo Diode पर लाइट नहीं पड़ेगी तो करंट का क्या होगा? करंट जीरो हो जाएगी। समझ रहे हैं ना? ये Photo Diode में आपने देखा कि क्या होता था। तो अगर यहां से लाइट आएगी, Photo Diode पर पड़ रही है, अगर, अगर Photo Diode पर पड़ रही है तो क्या होगा? करंट सर्किट में बन रही होगी कि नहीं बन रही होगी? बन रही है। अगर इस सर्किट में करंट बन रही है तो आपने मैग्नेटिज्म पढ़ा है, चुंबकत्व। चुंबकत्व में पढ़ा है कि जो चार्ज अगर फ्लो होता है तो वो चुंबकीय क्षेत्र बनाता है। इलेक्ट्रोमैग्नेट आपने पढ़ा हुआ है। तो अगर यहां से लाइट इसमें जाएगी, करंट बनेगी, करंट बनने से ये क्या बन जाएगा? मैग्नेट, चुंबक बन जाएगा। अब अगर ये चुंबक बन जाएगा तो ये अंदर इसके प्लंजर काहे का लगा हुआ है? प्लंजर आयरन का बना के लगाया गया है, आयरन का प्लंजर है। और ये चीज क्या बन गई है? मैग्नेट। अगर ये मैग्नेट बन गया है तो ये प्लंजर को क्या करके रखेगा? ऐसा ऊपर खींच के रखेगा प्लंजर को। क्यों? क्योंकि ये क्या बन चुका है? चुंबक। ये मैग्नेट बन चुका है, तो ये लोहे को ऐसा ऊपर की तरफ खींच के रखेगा। अगर ये प्लंजर ऊपर की तरफ खींचा रहेगा, ये दूर दूर रहेंगे, कोई कनेक्शन नहीं है, अलार्म नहीं बोलेगा। तो जितनी देर तक लाइट इसमें पड़ेगी, फिर से देखिए, इंफ्रारेड लाइट Photo Diode में पड़ी, करंट बनेगी, करंट से इसमें क्या काहे का गुण आ जाएगा? मैग्नेटिज्म क्रिएट होगा, चुंबकत्व का गुण। और मैग्नेटिज्म की वजह से ये जो रिले सर्किट है इसका प्लंजर क्या करेगा?
प्लंजर ऊपर उठा हुआ रहेगा, ठीक है, और अलार्म नहीं बोलेगा, नहीं बोलेगा। अब जैसे ही मेन गेट से कोई आदमी चुपचाप भी ऐसा अगर एंटर करता है, जैसे ही मेन गेट से वो आदमी ऐसा धीरे से एंटर करता है, चल के जाता है, तो सामने एक तरफ आपने क्या लगाया है, एलईडी, और दूसरी तरफ आपने क्या लगाया है, Photo Diode. अब अगर इसके बीच में से कोई भी आदमी ऐसा जाएगा तो लाइट में क्या आएगा, लाइट एक बार ऑब्स्ट्रक्ट होगी, लाइट एक बार रुकेगी, उसमें अवरोध आएगा। जैसे ही यहाँ से लाइट का आना एक बार बंद होगा, जैसे ही लाइट का आना बंद होगा तो इसमें करंट का बनना भी क्या होगा, बंद हो जाएगा। अगर करंट का बनना बंद हो जाएगा तो क्या ये रिले मैग्नेटिज्म बनेगा इस पर? इसका चुंबकत्व तो नहीं रह पाएगा इसके पास। अगर इसका चुंबकत्व तो रिले का खत्म हो जाएगा तो प्लंजर ऊपर उठा रहेगा या धड़ से नीचे गिर जाएगा? ये तो नीचे गिर जाएगा। अब जैसे ये नीचे गिरेगा तो ये यहाँ आके बैठ जाएगा और इसके यहाँ पर क्या लगा हुआ है, कॉपर लगा हुआ है। कॉपर की वजह से ये सर्किट कंप्लीट हो जाएगा, सर्किट कंप्लीट हो जाएगा और सर्किट कंप्लीट होने से अलार्म बड़ी जोर से बोलेगा। जैसा आप अलार्म लाएँगे वैसा ये आवाज करेगा बड़ी जोर से, और जब आप आवाज करेगा फिर आपको पता लग जाएगा कि कोई गेट पर आया। बात समझ रहे हैं? तो ये अलार्म इस तरीके से काम करेगा। तो ये बड़ी जोर से बोलना शुरू कर देगा जैसे, और ये लाइट वगैरह सब ऐसी जगह पर लगाई जाती हैं कि आप कैसे भी जाइए, कैसे भी जाइए, लाइट एक बार क्या होगी, रुकेगी ही। और लाइट एक बार रुकी, जैसे ही वो आदमी निकल जाएगा लाइट फिर से इस पर पड़ने लगेगी, लाइट पड़ने लगेगी, फिर से इसमें करंट बनेगी, करंट बनेगी, इसमें मैग्नेटिज्म आएगा, मैग्नेटिज्म की वजह से ये लोहे के प्लंजर को फिर से ऊपर खींच लेगी। जैसे ऊपर खींच लेगी नीचे का सर्किट फिर ब्रेक हो जाएगा, और अगर सर्किट ब्रेक हो गया अलार्म का बजना बंद हो जाएगा। तो इस तरीके से ये बनाया जाता है चोर सूच चोर सूचक घंटी, जिसे आप बैंक में यूज करते हैं या आप अपने घरों में यूज कर सकते हैं। आपको लगता है कि कोई पीछे बाउंड्री से आ सकता है कूद करके, कोई बाउंड्री से आ सकता है पीछे से, तो आप अपनी जहाँ पर आपको लगता है कि यहाँ पर से कोई आदमी आ सकता है तो वहाँ पर एक तरफ आप क्या लगाएँगे बताइए, एक तरफ एलईडी बल्ब लगाएँगे जिससे इंफ्रारेड लाइट निकलेगी और वो हिडन रहेगा, छुपा हुआ, कोई जान भी नहीं पाएगा। और एलईडी बल्ब बड़ा छोटा सा, आपने देखा है टेलीविजन का जो रिमोट होता है उसमें आगे लगा होता है एक एलईडी बल्ब लगा होता है, तो इतना जरा सा केवल लगाना है आपको, और उससे जो लाइट निकलती है आप जान भी नहीं पाते, आपको पता भी नहीं चलती, देखो तो कोई नहीं जान पाएगा। तो बाउंड्री के पीछे एक तरफ आपको एलईडी लगा देना है, इंफ्रारेड लाइट का सोर्स, और दूसरी तरफ आपको क्या लगा देना है, Photo Diode. अब अगर कोई भी आदमी ऐसा बाउंड्री को कूद कर आने का प्रयास करेगा तो एक बार लाइट बंद होगी और जैसे ही लाइट बंद होगी करंट बनना बंद हो जाएगी। करंट बनना बंद होगी तो ये लोहे का प्लंजर नीचे गिर जाएगा, चुंबकत्व तो खत्म हो जाएगा। प्लंजर नीचे गिरेगा, नीचे कॉपर की लेयर लगी हुई है और इससे सर्किट कंप्लीट हो जाएगा, अलार्म बड़ी जोर से बोलेगा और आपको पता लग जाएगा कि पीछे बाउंड्री से कोई आया और आप तुरंत पीछे आके देखोगे कि कौन आया। ठीक है, तो ये ये हमने पहला एप्लीकेशन पढ़ा Photo Diode का, क्या है? Burglar alarm. और ये बर्गलर अलार्म जैसे कि मैंने बोला आप कहाँ यूज कर सकते हो, आप अपने घरों में यूज कर सकते हो, आप बैंक में भी यूज किया जाता है बर्गलर अलार्म का, बैंक्स वगैरह में इसको लगाते हैं। ठीक है, अब अगर ये बर्गलर अलार्म आपको समझ आ गया तो आप इसमें एक चीज देखिए कि इसमें हम कौन सी चीज को स्ट्रेस कर रहे हैं, कौन सी मेन पॉइंट है हमारी। मेन पॉइंट बस ये है कि एक बार लाइट अगर बंद होगी और फिर एक बार लाइट चालू होगी, जैसे ही लाइट बंद होगी अलार्म बज रहा है। अब हम इसका उपयोग ना और भी बहुत सारे कामों में कर सकते हैं। देखिएगा, इसका एक यूज हम करते हैं, इसका दूसरा यूज जो है उसको हम यूज करते हैं काउंटर्स में। काउंटर्स जिन्हें आप गणित्र कहते हैं। गणित्र का मतलब क्या? गणना करने के लिए। बात समझ रहे हैं? इसे हम गणना करने के लिए यूज करते हैं, काउंटर कहा जाता है। गिनती करना, काउंट करने का मतलब क्या होता है? गिनती करना। किसकी गिनती करने के लिए? आप किसी की भी गिनती कर सकते हो। जैसे थोड़ा ध्यान से सोचिएगा, मैं एक एग्जांपल से इसे आपको क्लियर करता हूं। जैसे आप सोचिए, मैंने एक मशीन बनाई, उस मशीन में नीचे की तरफ हमने एक Photo Diode लगा दिया, Photo Diode, और ऊपर यहां पर हमने एक एलईडी लगा दिया। तो नीचे क्या लगा हुआ है? Photo Diode, ऊपर में क्या लगा है? एलईडी। और हमने उसके साथ एक ऐसी कंप्यूटराइज्ड मशीन को हमने ज्वाइन किया, कनेक्ट किया, जिसको स्पेशली प्रोग्राम किया गया है कि अगर उसमें एक बार लाइट, इसके साथ हमने एक ऐसा सर्किट लगाया Photo Diode के साथ, जिसको स्पेशली प्रोग्राम किया गया है कि अगर इसमें एक बार लाइट बंद होगी और फिर लाइट आएगी तो वो कंप्यूटराइज्ड मशीन जो लगेगी वो एक लिख दिया करेगी।
अगर एक बार फिर लाइट बंद होगी, फिर आएगी, दो लिख देगी, फिर लाइट आएगी, बंद होगी, आएगी, तीन लिख देगी। उसके साथ हमने एक ऐसी डिवाइस लगा दी है, ये हम कर सकते हैं। कैलकुलेटर आप देखते हैं उसमें कैसे नंबर लिख के आते, तो प्रोग्राम कर सकते हैं, प्रोग्रामिंग हम उनकी। फिर से मैं आपको बताऊं क्या किया हमने, एक ऐसी मशीन बनाई जिसमें नीचे में क्या लगा दिया हमने, Photo Diode, ऊपर में ऐसा क्या लगा दिया, एलईडी। इससे लाइट जाएगी, Photo Diode पर पड़ेगी, करंट बनेगी। और Photo Diode के साथ हमने एक ऐसी डिवाइस लगाई जिसको स्पेशली किस काम के लिए प्रोग्राम कर दिया हमने, किया गया है, जैसे रिले लगाया ऐसे इसकी जगह पर वो मशीन लगा दी कि जब कभी भी Photo Diode पर एक बार लाइट बंद होगी और फिर लाइट आएगी तो ये वाली मशीन क्या लिख दिया करेगी, वन। फिर एक बार लाइट बंद होगी फिर आएगी, ये मशीन क्या लिख देगी, टू। एक बार लाइट बंद होगी आएगी, ये क्या लिख देगी, थ्री, फोर, ऐसे ही लिख दिया करेगी। जितनी बार लाइट बंद होगी और आएगी, एक बार बंद होके जब आएगी ये वन लिख दिया करेगी, फिर एक बार बंद होके आएगी टू लिख दिया करेगी। ठीक, अब हमने इसके बीच में क्या किया, ये बुक लगा दी हमने इसके बीच में, ऐसे ही हमने बुक को इसके बीच में लगा दिया। अगर हमने इसके बीच में बुक लगा दिया और बुक का एक पन्ना ऐसे गया, देखो इसको हमने यहां से ऐसा छोड़ा, एक पन्ना गया, ऊपर में क्या लगा है एलईडी, नीचे Photo Diode. जैसे ही यहां से एक पन्ना ऐसे जाएगा ऐसा, तो Photo Diode पर जो लाइट पड़ रही है एलईडी की, वो एक बार क्या होगी, एक बार बंद होगी, ऐसा बीच में से पन्ना जाएगा ना, तो एक बार लाइट बंद होगी और जैसे ही पन्ना निकल जाएगा लाइट फिर पड़ने लगेगी। लेकिन जब ये पन्ना यहां से गया तो Photo Diode पर पड़ने वाली लाइट में क्या एक्शन हुआ, एक बार बंद हुई और फिर एक बार पड़ना शुरू हो गई। तो जब लाइट बंद हुई और पड़ना शुरू हो गई तो हमने जो ये डिवाइस यहां लगाई हुई है इसकी प्रोग्रामिंग कैसी है कि लाइट बंद होने पर और जैसे फिर आएगी लाइट वन लिख देगा, तो उसने मशीन ने कितना लिख दिया, वन लिख दिया। फिर अगली बार एक पन्ना फिर गया, अब कितना लिख दिया, टू। क्यों? क्योंकि एक बार लाइट फिर बंद हुई होगी और फिर लाइट आई होगी। तीसरा पन्ना गया, तीसरा पन्ना जाएगा वो क्या लिख देगा, तीन। चौथा पन्ना जाएगा क्या लिख देगा, चार। और ऐसा करते करते हंड्रेड पन्ने चले गए, कितना लिख देगा वो? हंड्रेड। तो ठीक है, इसका ऐसी एक मशीन बना के हमने बैंक में कैशियर के पास लगा दी। कैशियर के पास लगा दी तो जब आप पैसे जमा करने जाते हैं या पैसे लेने जाते हैं तो वो क्या करते हैं, उसको मशीन में लगाते हैं। मशीन में जैसे ही लगाते हैं वो मशीन नोट को ऐसा चलाती है बड़ी जोर से। तो जब नोट को ऐसा चलाती है तो जब नोट एक ऐसा पास होता है, जैसे एक नोट ऐसे गुजरा, उसने एक लिख दिया, दूसरा दो लिख दिया, तीसरा तीन लिख दिया, चौथा चार लिख दिया, और इस तरीके से अगर लिखते लिखते टोटल सेवेंटी पन्ने वहाँ से गुजरेंगे तो मशीन कितना लिख देगी? सेवेंटी, और हमको पता लग जाएगा कि कितने नोट यहाँ से गए। सेवेंटी नोट गए। तो अगर हंड्रेड रुपीज़ की एक गड्डी है और उसमें सत्तर नोट लगे हुए हैं तो अब आप समझ सकते हैं सात हजार रुपये हो गए। नहीं समझ में आया? तो इस तरीके से हम क्या बना लेते हैं, काउंटर्स बना लेते हैं। कहाँ यूज कर लिया काउंटर्स में? आ, काउंटर्स में नोट की काउंटिंग करते हैं, नोट काउंटर्स यूज करते हैं बैंक्स में, कैशियर के पास इसको लगाते हैं। ये आपको समझ आया कि नहीं आया? तो इस तरीके से हमने काउंटर बना लिया। काउंटर के और बहुत सारे यूज हैं, काउंटर के और बहुत सारे यूज हैं, जैसे कि बाई चांस आप कहीं पर जाते हैं और किसी रोड में, वहाँ पर रोड बहुत सकरा बना हुआ है, जैसे एक चौराहा है, अपने नरवल का चौराहा जो यहाँ पर बना हुआ है, तो नरवल चौराहे में हम देखते हैं बाजार वाले दिन बड़ी भीड़ हो जाती है और एक एक आदमी को अपनी साइकिल से, आप जैसे पढ़ते हैं तो आपको निकलने में बहुत प्रॉब्लम होती है, बहुत लेट हो जाता है, आधे आधे घंटे आप लेट हो जाते हैं। तो पब्लिक की तरफ से कंप्लेंट आती है कि रोड को क्या किया जाए, थोड़ा चौड़ा किया जाए। अब रोड को चौड़ा कर दिया जाए तो हमारा आपका कहना कोई क्यों मानेगा? आप कहीं आओगे तो रोड चौड़ा थोड़ी हो जाएगा अगले दिन, हमारा आपका कोई कहना क्यों मानेगा? तो वो क्या होगा, वहाँ चेक किया जाएगा कि ये आदमी सही बोल रहा है कि नहीं सही बोल रहा है। आप कैसे चेक करेंगे? तो वहाँ पर क्या करेंगे, एक हफ्ते के लिए काउंटर लगा देंगे, रोड के इस तरफ एक तरफ एलईडी लगा देंगे और रोड के दूसरी तरफ उस तरफ क्या लगा देंगे, Photo Diode. एक हफ्ते के लिए, दो दिन के लिए, पाँच दिन के लिए काउंटर लगा के उसको छोड़ दिया गया। इसके बाद पाँच दिन बाद जब आए, काउंटर निकाला गया, उस मशीन में कुछ लिखा होगा, क्या लिखा होगा अब आप समझ गए, बता सकते हैं क्या लिखा होगा? लिखा होगा उसमें एक नंबर, और वो नंबर क्या बताएगा, जितने आदमी उस चौराहे के उस रोड से गुजरे होंगे, इधर भी गए होंगे इधर भी गए होंगे, दोनों बार का लिखा गया होगा उस पर।
बात समझ में आई? और उसके हिसाब से, उसके हिसाब से गवर्नमेंट या जो भी उसको देखते हैं वो सोचते हैं, वो अपना समझेंगे कि क्या वाकई में यहाँ पर रोड को चौड़ा करने की ज़रूरत है। अगर उनको लगेगा कि पाँच दिन में इतने आदमी निकल रहे हैं तो एक दिन में यहाँ से कितने आदमी निकलते होंगे, उसका एक एवरेज वो लोग निकाल लेंगे। अगर एवरेज निकाल लेंगे और उनको ये महसूस होता है नहीं एक दिन में इतने आदमियों का निकलना ज़्यादा है, तो वो रोड चौड़ा करवाएंगे। और अगर उनको नहीं लगेगा कि अभी एक दिन में इतने आदमियों का निकलना कोई बड़ी बात नहीं है, तो वैसा ही बना रहेगा। समझ रहे हैं? तो ये काउंटर्स हम लोग यूज़ कर सकते हैं। कहाँ यूज़ कर सकते हैं? हम लोग किसी रोड में यूज़ कर सकते हैं, हाईवे वगैरह में, प्लेटफॉर्म में, एयरपोर्ट में, प्लेटफॉर्म में, ये कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं जहां पर आपको लगता है कि यहाँ पर आ, हमको ज़रूरत है ये देखने की। प्लेटफॉर्म्स में, एयरपोर्ट वगैरह में, इन सब में काउंटर्स यूज़ किए जाते हैं। प्लेटफॉर्म में, एयरपोर्ट में जैसे आप जाते हैं, प्लेटफॉर्म आप जाते, रेलवे प्लेटफॉर्म आप पहुंचे, आपने देखा कि इतनी भीड़ है कि बहुत प्रॉब्लम होती है और आपका रोज आने जाने का सफ़र, कुछ ऐसी आपकी ड्यूटी है, कुछ ऐसा आपका काम है, तो वो लोग जाते हैं तो उनको बहुत प्रॉब्लम होती है। तो लोगों की कंप्लेंट आती है बार बार कि प्लेटफॉर्म को थोड़ा और चौड़ा किया जाए, यहाँ पर प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। तो वही मैंने बताया ना, रेलवे डिपार्टमेंट आपकी बात क्यों मान लेगा ऐसे। तो वो लोग क्या करेंगे, जब कंप्लेंट ज़्यादा जाएंगी तो वो लोग उसको कंफर्म करेंगे कि बात सही है कि नहीं। उसके लिए अब आप समझ गए क्या कर लेंगे, प्लेटफॉर्म के दोनों तरफ, एक तरफ वो लोग क्या करेंगे एलईडी लगाएंगे, एक तरफ वो Photo Diode लगा के आ जाएंगे। और इसके बाद एक हफ्ते के लिए, चार दिन के लिए, एक दिन के लिए लगा लेंगे, शाम को निकाल के देख लेंगे उसमें कितना लिखा हुआ, उससे मालूम हो जाएगा कि पर डे एवरेज इतने लोग यहाँ से आते जाते हैं, पास होते हैं, और उनसे उनको पता लग जाएगा। और उसके बाद अगर उनको लगेगा कि नहीं इसको ज़रूरत है वाकई में चौड़ा करने की तो करेंगे, नहीं तो हमारी आपकी बात क्यों मानेगा कोई। ठीक है, ये काउंटर बना सकते हैं। तो काउंटर्स का यूज कहां पर होगा? नोट काउंटर बैंक में यूज होगा, प्लेटफॉर्म में, एयरपोर्ट्स में यूज कर सकते हैं, ऐसी जगहों पर काउंटर का इस्तेमाल होता है। इसका जो Photo Diode है इसका और बड़ा अच्छा यूज है, शायद आपने कभी देखा हो। आप, आपने अगर देखा हो, पहले एक गांव में एक वीडियो चलता था, वीडियो इतनी बड़ी टेलीविज़न ही होती थी और उसके साथ एक वीसीआर लगता था और उसमें एक कैसेट लगाई जाती थी, और वो कैसेट इतनी बड़ी कैसेट होती थी, इतनी बड़ी। देखी कभी आपने? नहीं देखा। देखा है किसी किसी ने देखा है, किसी ने नहीं देखा। इतनी बड़ी कैसेट उसमें रहती थी, और इसके बाद उसको लगा करके और उससे पिक्चर चलती थी। तो पहले मनोरंजन का वो एक साधन था। गाँव में किसी के घर में कोई प्रोग्राम होता था तो वो लगवाया जाता था, वीडियो लगवाओ भाई। और या तो आपने यहाँ नहीं तो बड़ी बड़ी जो मूवी हॉल है, अब तो सारा कुछ डिजिटलाइज्ड हो गया है, डिजिटल यूज़ करते हैं हम लोग, लेकिन पहले सेलुलाइट फिल्म्स यूज़ करी जाती थी जिनमें एक रील चलती थी। अगर ये कैसेट है तो उसमें एक रील चला करती थी और वो रील की बनावट कैसी होती थी, अभी वीडियो कैमराज में अभी कुछ सालों पहले तक अगर आपने देखा होगा, अब सब कैमरा डिजिटल हो गए हैं, पहले उसमें एक रील चलती थी। कभी आपने अगर महसूस किया वीडियो जब बनता था तो उसकी एक रील बड़ी लंबी सी निकलती थी और वो देखो थर्ड यूज, थर्ड एप्लीकेशन जो होगा वो फिल्म्स में इसका यूज किया जाता है और फिल्म के इससे साउंड ट्रैक बनाए जाते हैं। इसका यूज करके फिल्मों के क्या बनते हैं, साउंड ट्रैक बनते हैं। कैसे, आप थोड़ा देखें, इसमें एक सेल्यूलाइट फिल्म हुआ करती है, ये इस तरीके से, अगर आपने देखा होगा कभी तो ये देखते ही आपको थोड़ा बहुत याद आ जाएगा। इस फिल्म के दोनों तरफ ऐसे यहाँ पर ऐसे ये नॉच बने रहते हैं और इनका कोई टेक्निकल मीनिंग नहीं है, ये सिर्फ इसीलिए बने रहते हैं ताकि जो हमारा मशीन है उस मशीन में ये फंसकर चले, रील आगे बढ़ती है इसमें, ठीक है। तो ये रील केवल आगे बढ़ती है, उसके लिए केवल ये नॉच यहाँ पर लगे होते हैं, इन्हीं में फंसकर रील आगे बढ़ती चली जाती है। अब इसमें आपने अगर देखा है तो यहाँ साइड में, यहाँ साइड में एक जगह पर इतनी जगह खाली रहती है और इस वाली जगह पर ऑडियो की रिकॉर्डिंग की जाती है। यहाँ पर देखो ये रील इस तरीके की आपको दिखती है, यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ये वीडियो रिकॉर्डिंग यहाँ पर होती है, ये वीडियो रिकॉर्डिंग यहाँ पर होती है। और वीडियो में जो साउंड आता है, जो डायलॉग आते हैं, जो गाना आता है, वो आवाज़ जो आती है वो आवाज़ की रिकॉर्डिंग यहाँ पर होती है। ये ट्रांसपेरेंट पोर्शन यहाँ पर बना रहता है और ये जो ट्रांसपेरेंट पोर्शन होता है इसमें साउंड की रिकॉर्डिंग होती है और एक ब्लैक लाइन की फॉर्म में होती है, इस तरीके की ब्लैक लाइन उसमें बनी रहती है। तो ये ब्लैक लाइन की फॉर्म में साउंड की रिकॉर्डिंग यहाँ पर रहेगी।
तो जब ये फिल्म बढ़ती है, जब इसको कैसेट को मशीन में लगाते हैं तो ये घूमती है उसी कैसेट में, और आगे हम एक सर्किट बना के लगाते हैं। इसको मैं थोड़ा छोटा कर लेता हूँ ताकि हम आपको सर्किट बना के दिखा दें। और यहाँ पर ये जो पोर्शन मैंने बताया है, यहाँ पर ऑडियो की रिकॉर्डिंग की जाती है। और जब ये फिल्म आगे जाती तो इसमें Photo Diode, देखिए ये यहाँ पर ऑडियो की रिकॉर्डिंग की गई है, साउंड की, डायलॉग। इसके पीछे एक Photo Diode है, आगे आगे की तरफ एक एलईडी लगाया गया है। तो वो एलईडी से जब लाइट निकलेगी Photo Diode पर पड़ेगी, लेकिन उसके बीच में कौन गुजर रहा है? उसके बीच में ये फिल्म का साउंड ट्रैक गुजर रहा है। जस्ट ये वाली जो आप ध्यान से देखिए, ये वाला जो इतना चौड़ा पोर्शन होता है जहां पर ऑडियो की रिकॉर्डिंग की जाती है, उसी के सामने एलईडी लगाते हैं और दूसरी तरफ उसी के सामने Photo Diode लगाते हैं, ठीक है। और इससे लाइट उस पर पड़ती है जाकर के। यहां पर आगे एक सर्किट बना दिया जाता है इससे जुड़ा हुआ। ये जो सर्किट बनाते हैं इसमें साउंड लगा देते हैं, साउंड, और इस सर्किट को ऐसा कंप्लीट कर देते हैं यहाँ पर। तो ये जब इसके दोनों टर्मिनल इसमें टच होते हैं और यहाँ से एलईडी की लाइट पड़ती है, पीछे Photo Diode बना हुआ है, तो जब ये ब्लैक लाइन इसमें से गुजरती है बीच में से, जैसे जैसे ब्लैक लाइन ऐसा गुजरती है उसके हिसाब से ही करंट बनती है, और जब उसके अकॉर्डिंग करंट बनती है उस करंट से ये स्पीकर बजता है, स्पीकर। और यहाँ पर हम विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदल लेते हैं। तो मूवी हॉल में, मूवी हाउस में जो सिनेमा हॉल होते हैं, इनमें जब आप मूवी देखने जाते हैं, पिक्चर देखने जाते हैं, तो जो वीडियो रहता है वो यहाँ उसको हम रिकॉर्डिंग करते हैं इस जगह पर, जहाँ आज भी सेल्यूलॉइड फिल्म्स यूज होती हैं। फिलहाल अब सब कुछ चेंज होके डिजिटल में आ चुका है, तो सब डिजिटलाइज्ड हो गया है। फिर भी जहां पर ये सेल्यूलॉइड फिल्म यूज होती होंगी वहां पर आज भी ये एक्शन चलता होगा। तो यहां पर आप क्या रिकॉर्ड करते हैं, वीडियो और ऑडियो, उसकी जो आवाज आती है उसकी रिकॉर्डिंग ये यहां पर होती है। और इसके जस्ट सामने एक तरफ क्या लगा होता है, एलईडी, दूसरी तरफ Photo Diode. तो जब ये ऐसा गुजरती है तो बीच में से ब्लैक लाइन भी गुजरती है। अब अगर बीच में से ब्लैक लाइन गुजरती है तो एलईडी के बल्ब की जो रोशनी होगी, ब्लैक लाइन उसके सामने आएगी, रोशनी बंद होगी, फिर हट जाएगी, रोशनी फिर आ जाएगी। तो इस तरीके से लाइट कम ज़्यादा कम ज़्यादा होगी इस ब्लैक लाइन के मुताबिक। अगर लाइट की इंटेंसिटी में ब्लैक लाइन के अकॉर्डिंग कम और ज़्यादा होगी तो उसी के अकॉर्डिंग करंट बनेगी और उसी के अकॉर्डिंग जो करंट बनेगी उस सबको हम इस सर्किट में दे देंगे और यहाँ पर जो एक स्पीकर लगा हुआ है ये बोलना शुरू कर देगा, स्पीकर में वो साउंड आ जाएगा। तो वीडियो यहाँ पर और ऑडियो यहाँ पर रिकॉर्ड किया जाता था उसका। उसमें भी Photo Diode का यूज है। देखिए, तो फिल्म्स के साउंड ट्रैक बनाए जाते हैं। अगला जो एप्लीकेशन हम आपको बताने जा रहे हैं वो एप्लीकेशन बड़ा अच्छा यूज़ है और आप जैसे ही घर जाएंगे उसको यूज करते हैं, घर जाते ही उसको यूज़ करते हैं। कैसे घर जाके आप उसको यूज़ करते हैं, तो इसके रिमोट कंट्रोल भी बनाए जाते हैं। रिमोट कंट्रोल, रिमोट कंट्रोल में आप देखते हैं आ, उसमें भी एक एलईडी लगा रहेगा। जैसे रिमोट कंट्रोल मैं आपको दिखाता हूँ, ये एक रिमोट कंट्रोल है और आपके घरों में भी जो रिमोट कंट्रोल है आप देखते हैं यहाँ पर रिमोट कंट्रोल में एक एलईडी लगा होता है छोटा सा, ठीक है। अब अगर मैं इसको ऑन भी करता हूं, कोई भी बटन इसका मैं प्रेस करता हूं, आपको उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। देखो क्यों? क्योंकि इसमें इंफ्रारेड लाइट निकलती है इसमें से। अगर इंफ्रारेड लाइट इसमें से निकलती है तो ये तो हमको दिखती नहीं। अब जब हमको दिखती नहीं, हमारी आंखों पर इफेक्ट नहीं डालती, तो हमें इससे कोई डिस्टर्बेंस भी नहीं होता। तो जब आप घर जाते हैं, रिमोट आप चलाते हैं, तो इसमें क्या लगा हुआ है? एलईडी। और आपके टेलीविज़न में क्या लगा हुआ है? Photo Diode. तो जैसे ही आप रिमोट को ऑन करते हैं, इसका जैसे ही बटन दबाते हैं, तो वह टेलीविज़न के अंदर जो Photo Diode लगा हुआ है उसमें करंट बहना शुरू हो जाती है। करंट आना शुरू हो जाती है तो हमारा जो मेन सर्किट है वो ऑन हो जाता है। बात समझ आ रही है आपको कि उसको हमने ऐसे प्रोग्राम किया हुआ है कि जैसे हम यहां से बटन को प्रेस करेंगे, टेलीविजन के अंदर में जो Photo Diode लगा है उसमें करंट स्टार्ट होगी। करंट स्टार्ट होगी तो अंदर का जो स्विच होगा वो ऑन हो जाएगा और हमारा जो मेन सर्किट है टेलीविजन के अंदर का वो चालू हो जाएगा।
इस तरह से कोई भी रिमोट कंट्रोल आपका होता है, आपके साउंड का रिमोट कंट्रोल है, ये एक बड़ी अच्छी चीज़ है। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि अगर आप रात में अंधेरे कमरे में टेलीविज़न देख रहे हैं, सारे लोग सो रहे हैं और आप भी टेलीविज़न देख रहे हैं, तो रिमोट के जब आप प्रेस करते हैं बटन तो उसकी, उससे जो लाइट निकलती है वो किसी को भी डिस्टर्ब नहीं करती। अगर कोई सामने भी खड़ा हो जाता है और आप थोड़ा इधर उधर हाथ घुमा के भी रिमोट चलाते हैं तो उसको डिस्टर्ब नहीं होती। सोचो अगर ये टॉर्च जैसी बार बार लाइट निकालती होती तो आप जितनी बार बटन दबाते उतनी बार इससे लाइट निकलती, और जो लोग बैठे हैं कमरे में या जो लोग खड़े हैं तो उनको बड़ी प्रॉब्लम होती, क्योंकि बार बार इससे लाइट निकल रही होती और आपको भी बड़ा ऑड लगता, आपको भी बड़ा डिस्टर्बेंस क्रिएट होता, इसलिए ये बड़ा अच्छा है। तो रिमोट कंट्रोल इसके जो बनाए जाते हैं उनमें भी हम सब Photo Diode के बने स्विच ही लगाते हैं। उसके लिए जो स्विच हम बनाते हैं उनके लिए हमको ये वाले स्विच बनाने की भी जरूरत नहीं है, प्लंजर वाले स्विच हमको कोई आवश्यकता नहीं है। या आप देखो कितने बढ़िया स्विच है, आप जो बोर्ड में बिजली लाइट जलाते हैं, एलईडी आप ट्यूब लाइट जलाते हैं, फैन ऑन करते हैं, इन सब के लिए आपके घरों में क्या है, एक एक स्विच बोर्ड लगे हुए। स्विच बोर्ड में ऐसे टॉगल स्विच लगे हैं, आपको मैकेनिकल वर्क करना पड़ता है, बल लगाना पड़ता है और बल लगाकर विस्थापन करना पड़ता है, कार्य करना पड़ता है, तब ऑन और ऑफ कर पाते हैं। और यहाँ पर वो वहाँ पर उतनी दूर टेलीविजन लगा है, बस यहाँ से थोड़ा सा ऐसा दबाइए टेलीविजन ऑन हो जाता है। तो ये सब ट्रांजिस्टराइज स्विच लगे रहते। अभी 2020 और 21 के सिलेबस के लिए आपके ट्रांजिस्टर आपके सिलेबस में से हटा दिए गए, रिड्यूस कर दिए गए। तो ट्रांजिस्टर मैं ये तो नहीं कहूँगा कि अभी पढ़ने को मिलेंगे आपको, क्योंकि अब नहीं मिलेंगे आपको। 2021 के सिलेबस में जब है नहीं तो आप पढ़ के क्या करोगे। तो उसमें सब ट्रांजिस्टर के बने हुए स्विच लगे रहते हैं और वो बड़ा अच्छा काम करते हैं। उसके लिए अगर आप किसी चीज़ को ऑन करना चाहते हैं तो वहां जाके आपको उसको टच करके प्रेस नहीं करना बटन, दूर से ही आपको एक रिमोट कंट्रोल लेना है और बटन दबा देना है। तो ये यूज है, रिमोट कंट्रोल भी इसके बनाते हैं। तो रिमोट कंट्रोल में Photo Diode किस साइड में लगाया जाएगा बताइए। अगर टेलीविजन आप चला रहे हैं रिमोट से तो Photo Diode कहाँ लगाएंगे आप? टेलीविजन में लगाएंगे या रिमोट में लगाएंगे? टेलीविजन में लगाएंगे। तो इसका जो मैं कुल मिला के ये बताना चाहता हूं कि जो Photo Diode लगा होगा वो हमेशा रिसीवर साइड लगाया जाएगा।
किस साइड? रिसीवर साइड, रिसीव करने वाली तरफ पे लगेगा। और आपके रिमोट में क्या लगेगी? एलईडी। बात समझ में आ गई? तो इस तरह से एप्लीकेशन ऑफ Photo Diode, जैसे कि मैंने बोला Photo Diode के बहुत एप्लीकेशन है, इतने ज्यादा एप्लीकेशन है कि आप सोच भी नहीं सकते हैं कि अगर इसके बगैर हमारी लाइफ को काफी प्रॉब्लम भी क्रिएट होगी, हम सोच भी नहीं सकते इसके बगैर वाली जिंदगी, इतने ज़्यादा यूज हैं इसके। लेकिन सारे एप्लीकेशंस नहीं, हमने कुछ एप्लीकेशंस यहाँ पर आपको बताए हैं एंड I hope कि Photo Diode के जो एप्लीकेशंस हैं वो आपको समझ आए होंगे। ठीक है, तो आज हम लोग इतना ही रखेंगे। नेक्स्ट क्लास में Photo Diode के एप्लीकेशन क्योंकि हम कर चुके हैं, तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे एलईडी। बात समझ में आ गई? एलईडी पढ़ेंगे, लाइट एमिटिंग डायोड किस तरीके से वर्क करता है, क्या काम करता है और उससे जुड़ी हुई और भी बहुत सारी चीजें। तो आज हम अपनी फिजिक्स में इतना ही रखते हैं, आगे और भी पढ़ाई करेंगे नेक्स्ट क्लास पे। ओके, तो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास पे। Thank you.